Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं रिया चौहान, आपकी दोस्त और host for social science and NTSE, आपके लिए आज लेकर आई हूँ previous year question of the year 2014। Part 2 भाई इसलिए है क्योंकि 2014 का एक पेपर हम ऑलरेडी सॉल्व करके आ चुके हैं, आप तक वो पहुंच गया होगा और I hope आपने अच्छे से उसको समझ लिया होगा, सारे क्वेश्चन पढ़ लिए होंगे, है ना। और जैसे हम हर प्रीवियस क्वेश्चन, previous year question की शुरुआत के पहले एक दो चीज़ डिटेल में थोड़ा सा समझ लेते हैं। नंबर 1 कि क्वेश्चन को देख के घबराना नहीं है कि ये क्वेश्चन क्या आ गया, कैसा आ गया। आपको प्रीवियस ईयर करवाया ही इसलिए जा रहा है ताकि अभी तक नहीं पता आपको ये क्वेश्चन तो कोई बात नहीं, अभी ये क्वेश्चन आपको जो दिखेगा मैं समझाऊंगी, मैं रीज़न बताऊंगी, मैं आंसर बताऊंगी, अभी समझ लेना। अब अगली बार अगर ये क्वेश्चन कभी भी कहीं आता है तो आपको आंसर बनना चाहिए। Deal done. सेकेंड थिंग ये है कि आपको NTSE की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है सैट की, वो आपको अच्छे से कर लेनी है, समझ लेनी है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन उसी में से है। हमने पूरा सिलेबस बहुत अच्छे से कवर किया है, हिस्ट्री को एकदम लाइन वाइज अच्छे से पढ़ा है, तो वो बिल्कुल भी मिस मत करना। आपको पढ़ना है आप पढ़ लो, आपको रिकमेंड करना है आप रिकमेंड कर दो, सब कुछ चल जाएगा, ठीक है, बट मिस बिल्कुल भी मत करना। पूरा सिलेबस बहुत हौच पौच सा है ntse social science का, देख के ऐसा लगता है कि यार कहाँ मिलेगा, क्या करेगा, तो उसकी रिसर्च मैंने आपके बिहाफ पे कर दी है और सब कुछ एकदम बना के रेडी, एकदम सजा के रखा है, बस आपको देखने की देर है, कर लेना, समझ लेना उसको अच्छे से, ठीक है। बात कर लेते हैं नंबर 1 क्वेश्चन की। क्वेश्चन पूछा गया है, what was the theme of painting of Frederick Souriau. Frederick Souriau ने पेंटिंग बनाई थी, याद है कि नहीं याद है भैया अपनी वो बड़ी सी पेंटिंग, ठीक है, उसकी थीम क्या थी, है ना। तो उसकी थीम जो थी आपको याद आ रहा होगा, डेमोक्रेटिक सोशल रिपब्लिक, ठीक है। तो आप इन तीनों में से एक भी नाम दिख रहा हो, एक भी वर्ड दिख रहा हो तो उसको हम टिक कर देंगे, है ना। तो यहाँ पे डेमोक्रेटिक दिख रहा है, सोशलिस्टिक दिख रहा है, कैपिटलिस्टिक दिख रहा है, नन ऑफ द अबव दिख रहा है। तो भाई सोशल नहीं है, सोशलिस्टिक दिया है, पता नहीं कैपिटलिस्टिक दिया है, डेमोक्रेटिक दिख रहा है, तो डेमोक्रेटिक को टिक कर देते हैं। समझ आया कि नहीं आया? अब हमने फ्रेडरिक सूरियो की पेंटिंग तो पूरी पढ़ी, पर उसमें से क्वेश्चन कैसे बनते हैं ये हमको नहीं पता, इसीलिए हम ये काम कर रहे हैं। क्लियर? अब अगली बार ये क्वेश्चन कहीं भी आए तो आपको याद रहेगा, आप बिल्कुल भी भूलने नहीं वाले। Answer is a democratic. Next question पे आ जाते हैं, जर्मनी वाज यूनिफाइड इन, है ना। तो जर्मनी का यूनिफिकेशन हम पढ़ के आए हैं, पूरी कहानी हम पढ़ के आए हैं। क्या ईयर था जिसमें जर्मनी का यूनिफिकेशन हुआ था, जल्दी से बताओ। 1871, है ना, 1871 में यूनिफिकेशन हुआ था। अब जैसे यहाँ पे जर्मनी का यूनिफिकेशन दिया है, ऐसे आप इटली का यूनिफिकेशन भी ध्यान में रख लेना, कई बार उसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है। और कमेंट सेक्शन में मुझे भी बता देना कि मैम ये वाले ईयर में इटली का यूनिफिकेशन हुआ था, है ना, तो अच्छा लगेगा, ठीक। कमेंट सेक्शन भरा होना चाहिए।
ठीक है, तो उससे क्या इंटरेक्शन पता चलता है कि आपने सुना है, आप जवाब दे रहे हो, आप ढूंढ रहे हो, आप बता रहे हो। इसीलिए मैं हर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में बहुत सारी चीज़ें आपको कहती हूँ कि ये ढूंढ के मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, ये देख के मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, ताकि जब आप अपनी तरफ से थोड़ा सा एफर्ट लगाओगे तो आपको समझ में आएगा और आपको वो क्वेश्चन, वो पॉइंट, वो कंसेप्ट भी दिमाग में रहेगा। क्लियर? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Who said when France sneezes the rest of the Europe catches cold? किसने ये लाइन कही थी कि जब फ्रांस छींकता है तो पूरे के पूरे पूरे के पूरे यूरोप को सर्दी हो जाती है? जैसे मैं अगर छींक रही हूँ और बाकी लोगों को सर्दी कब होगी? जब मेरे से बहुत सारे लोग जुड़े होंगे। अगर जुड़े होंगे तभी उनको मेरी सर्दी फैलेगी, नहीं जुड़े होंगे तो मैं तो अकेले छींकती रहूंगी कहीं भी बैठ के, दूसरे को थोड़ी सर्दी होनी है, है ना। तो ये एक फ्रेज जैसा आप समझ लो, ये ऐसा कहना चाह रहे हैं इस फ्रेज से कि जब फ्रांस में कुछ भी होता है तो वो पूरे यूरोप में फैल जाता है, उसका इम्पैक्ट पूरे यूरो, यूरोप में होता है, है ना। तो ये जो लाइन है ये किसने कही थी? तो ये हम बहुत अच्छे से जानते हैं, ये लाइन कही गई थी मेटरनिक के द्वारा। किसके द्वारा? मेटरनिक ने ये लाइन कही थी। हम पढ़ के आए हैं, समझ के आए हैं, बहुत अच्छे से हमने डिटेल में देखा है। मैंने आपको NTSE वाली प्लेलिस्ट में nationalism in India and nationalism in Europe एक साथ में कराया है, है ना। मतलब नेशनलिज्म इन वेरियस कंट्रीज करके टॉपिक में मैंने आपको कराया है, तो आप उसमें देख सकते हो। बाकी आपका ये French revolution, rise of nationalism in Europe ही है, है ना। ठीक है, तो आपको मिल जाएगा। Who was Paul Bernard? Paul Bernard कौन थे? तो ये वियतनाम का किस्सा है, है ना। वियतनाम में आ, बहुत सारी दिक्कतें आ रही थी जिसकी वजह से वियतनाम में इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं हो रहा था और बहुत सारे हर्डल्स थे जिसकी वजह से इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा था। तो पॉल बर्नार्ड जो एक ही एक सोशल रिफॉर्मर आप इनको समझ लो, इन्होंने बहुत सारी बातें कही, इन्होंने बहुत सारी चीज़ें भी बताई। He was also a policy maker. तो ही वांटेड कि गवर्नमेंट को कुछ पॉलिसी डिसीजन लेने चाहिए जिसकी वजह से या फिर जिसके कारण या जिसकी मदद से जो रिस्ट्रिक्शंस आ रहे हैं, जो हर्डल्स आ रहे हैं, ये हटे और वियतनाम में अच्छे से डेवलपमेंट हो पाए, है ना। तो पॉल बर्नार्ड कौन है देख लेते हैं हम। यहाँ पे ऑप्शन में कुछ दिख रहा है, economist, social worker, social reformer, capitalist. तो सोशल रिफॉर्मर अभी जस्ट मैंने वर्ड यूज किया था, तो social reformer is the right answer, है ना। आंसर टिक कर लेते हैं, answer C is the right answer. Question number fifth, which of the following was the most important cash crop of Vietnam? Vietnam की सबसे इंपॉर्टेंट कैश क्रॉप कौन सी है? तो वियतनाम की सबसे इंपॉर्टेंट कैश क्रॉप है राइस, है ना। वहाँ पे बहुत खेती होती है, लेकिन खेती जो होती है उसमें बहुत ज़्यादा ह्यूमन लेबर चाहिए होता है या फिर बहुत एक्सटेंसिव खेती करनी पड़ती है वहाँ पे। इवन प्लोइंग बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है तो वाटर बफेलो की मदद से प्लोइंग वो लोग करवाते हैं। राइस यहाँ पे एक्सटेंसिवली ग्रो होता है एंड दूसरे भी क्रॉप्स हैं जैसे शुगर कैन वगैरह भी, लेकिन एक अगर इंपॉर्टेंट कैश क्रॉप की हम बात करें तो वो राइस है। And even cash crop in the sense जिसको आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर सकते हो, जिसके बदले में पैसा मिलता है, यानी कि कमर्शियल पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हो, तो वो राइस ये लोग एक्सटेंसिवली ग्रो करते हैं, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? राइस। देखो ऑप्शन में शुगर केन भी दिख रहा है, लेकिन हम राइस टिक करेंगे क्योंकि it is a most important cash crop. Why was non cooperation movement called off by Gandhi ji? अरे यार ऐसे टिक कर देंगे, ये तो क्या है, तो बहुत अच्छे से बताया हमको, है ना। गांधी जी के द्वारा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट क्यों रोका गया था, नेशनलिज्म इन इंडिया, है ना। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का एंड वो पिक्चर जिसमें लास्ट में नीचे डब्बे में लिखा है चौरी चौरा का इंसिडेंट। चौरी चौरा का इंसिडेंट हुआ था, वहाँ पे वॉयलेंस हो गया था and Gandhi ji and other freedom strugglers did not wanted कि वॉयलेंस हो, इसीलिए उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट रोक दिया कि भाई हमको दंगे नहीं करने, है ना। तो उन्होंने सोचा कि जो सत्याग्रही है इनको थोड़ा सा ट्रेन करने की ज़रूरत है, इनको बताने की ज़रूरत है कि आखिर हम किस तरीके का मास स्ट्रगल चाहते हैं। तो इन्होंने बोला कि चलो अभी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट रोक देते हैं, फिर हम कुछ नया इनको ट्रेन करने के बाद स्टार्ट करेंगे, है ना। तो क्यों रोका गया था ऑप्शन में देख लेते हैं। ड्यू टू चौरी चौरा वायलेंस, पहला ऑप्शन ही हमको करेक्ट दिख रहा है। आंसर टिक करते हैं ऑप्शन ए और आगे बढ़ते हैं। वैसे तो आपको सारे ऑप्शन चेक करने चाहिए, लेकिन कुछ क्वेश्चन का एक ही आंसर होता है, डायरेक्ट आंसर। चौरी चौरा वायलेंस ही हुआ था, इसके अलावा तो कुछ होगा नहीं, है ना, इसलिए हम सीधे हम ए आंसर टिक कर देते हैं। The Jallianwala Bagh incident took place on, कौन से टाइम पे जलियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ था? आंख बंद करो जल्दी से बताओ। तेरह अप्रैल 1919, है ना, याद है कि नहीं याद है? 1919 13 अप्रैल हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था, मैंने आपको पूरा इंसिडेंट समझाया था and it is a very horrific incident जिसको हमको भूलना भी नहीं चाहिए। जलियांवाला बाग का इंसिडेंट हुआ था 13 अप्रैल 1919 को। आपको उस पैराग्राफ में दो डेट्स दी हुई है, नेशनलिज्म इन इंडिया की बात है ये, टेंथ क्लास का चैप्टर है हिस्ट्री का, है ना। तो उसमें आपको दो चीज़ें बताई हुई है। एक तो टेंथ अप्रैल में भी कुछ पेशावर में इंसिडेंट हुए थे जहाँ पर बहुत भगदड़ मच गई थी, फिर उसके बाद तेरह अप्रैल को तो फिर जलियांवाला बाग वाला इंसिडेंट हो ही गया, है ना। तो यहाँ पे हम ऑप्शन टिक करेंगे, यहाँ पे तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल दिया है, लेकिन ईयर अलग है, है ना, ईयर्स अलग है, ठीक है। तो ईयर्स अलग है, यहाँ पे आप डी वाला ऑप्शन टिक कर सकते हैं क्योंकि 1919 की बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो Poona Pact was signed between dash and dash. Poona Pact किन दो लोगों के बीच में साइन हुआ था? तो पूना पैक्ट को मैंने आपको याद करवाया है बिटवीन, मतलब ऐसे से कि पूना के येरावड़ा जेल में गांधी जी बंद थे उस समय पे नेशनलिस्ट मूवमेंट्स के कारण, और वहाँ पर बी आर अंबेडकर और गांधी जी के बीच में बात हुई थी रिगार्डिंग रिजर्वेशन, है ना, ऑफ एस टी एस सी या डिप्रेस क्लासेस। तो पूना पैक्ट फिर साइन किया गया था। तो पूना नाम ही जो पुणे अपनी जगह महाराष्ट्र में जिसको पूना कहा जाता था, है ना, तो उसकी वो जगह जो थी उसी के हिसाब से उन्होंने इस पैक्ट का नाम रखा था पूना पैक्ट। तो किसके बीच में साइन हुआ? Mahatma Gandhi and doctor B R Ambedkar. Option में कहीं दिख रहा है जवाहरलाल नेहरू तो है नहीं, महात्मा गांधी तीन में दिख रहे हैं। तो महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच में भी एक पैक्ट साइन हुआ था, पर उसको इरविन पैक्ट कहा जाता है, है ना, उसको गांधी इरविन पैक्ट कहा जाता है। लेकिन यहाँ पे तो हमको पूना पैक्ट बोला है, तो पूना पैक्ट महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर जी के बीच में साइन हुआ था। तो option C is the right answer. Who said printing is the ultimate gift of God and the greatest one? किसने ये लाइन कही थी कि प्रिंटिंग जो है वो अल्टीमेट गिफ्ट है गॉड का और ग्रेटेस्ट वन जो भी सबसे महान है उनका, ठीक है। तो ये लाइंस जो है ये कही गई थी बाय मार्टिन लूथर, ठीक है। Martin Luther was a great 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 author भी कह सकते हो, राइटर भी कह सकते हो। आ, एक इंसिडेंट बताया जाता है जब वो 95 उनकी थीसिस लेके चर्च में, विटनबर्ग चर्च में ब, ब, भगवान के सामने बैठ गए थे और देन देन ही सेड कि ये वाली लाइंस की ये अल्टीमेट गिफ्ट ऑफ गॉड है प्रिंटिंग एंड ऑल, है ना। तो ये किसके द्वारा कहा गया था? मार्टिन लूथर द्वारा कहा गया था। तो answer D will, option D will be the right answer. Who among the following ruled over Sardinia Piedmont during the middle of nineteen century? इनमें से किसने सार्डिनिया पिडमोंट पे रूल किया था अमंग कौन से टाइम पे? नाइनटीन सेंचुरी, है ना, मिडिल ऑफ नाइनटीन सेंचुरी। तो इटली जो है वो कुछ सात टुकड़ों में बटा हुआ था, है ना, इट वाज नॉट यूनिफाइड. बाद में यूनिफिकेशन हुआ जिसको हम पूरी तरीके से इटली कहते हैं, लेकिन पहले वो सात अलग-अलग जगह थी, डिफरेंट जगह थी, है ना। तो इसके ऊपर कौन रूल करता था? इसके ऊपर रूल करता था इटालियन प्रिंसली स्टेट। कौन रूल करता था? इटालियन प्रिंसली स्टेट। ऑप्शन में दिख रहा है ऑप्शन बी, है ना, तो ऑप्शन बी हम टिक करते हैं, इटालियन प्रिंसली स्टेट, और आगे बढ़ते हैं। Which of the following countries has briefest constitution? कौन सी कंट्री का सबसे ब्रीफ कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब एकदम डायरेक्ट, एकदम short and sweet and direct constitution है, कौन सी कंट्री का? तो यूएसए का। USA has the briefest constitution of the world, ठीक है। तो यूएसए आपको टिक करना है, option A is the right answer. मैं आपको तरीका इसलिए एकदम फटाफट बता रही हूँ क्योंकि आपके पास में एग्जाम में रहेंगे 120 मिनट, है ना, तो हर क्वेश्चन पे हमको बहुत ज़्यादा समय नहीं देना है। हमको तरीका, हम social science पे ज़्यादा मेहनत करी इसलिए रहे हैं क्योंकि हमारे जो तीन सब्जेक्ट हैं मैथ्स, साइंस एंड सोशल, उसमें पूरा complete theory based social science ही है, ठीक है। तो हमको ये चाहिए कि हम 120 मिनट में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कर पाएँ। तो जब हम थ्योरी के ज़्यादा से ज़्यादा बना लेंगे तो हमारे पास में सफिशिएंट टाइम बचेगा कि जिसमें हम फिजिक्स के क्वेश्चन लगा लें, मैथ्स के कैलकुलेशन कर लें, तो वहाँ से भी हमारे आंसर्स बन जाएंगे। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो आपको दिमाग में थोड़ा सा लेके चलना पड़ेगा कि बिल्कुल हर एक क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा समय नहीं लगाना है, चीज़ों को एक किसी पर्टिकुलर कंसेप्ट से रिलेट करना है, आंसर क्लिक करना है और आंसर टिक करना है। ठीक, समझ में आया? Who is also known as frontier Gandhi, ये वाला क्वेश्चन इतने बार पूछा गया है NTSE में, हमने पिछले कुछ पेपर्स में भी किया था। खान अब्दुल गफार खान भी लिखा जाता है कहीं पर और कहीं पर अब्दुल गफार खान भी लिखा जाता है। He was also known as frontier Gandhi, है ना। यहाँ पर खान अब्दुल गफार खान लिखा है, एक पेपर में अब्दुल गफार खान ही लिखा था, तो that is also not wrong, है ना। तो हम क्या टिक कर देंगे, ऑप्शन बी। क्लियर। नेक्स्ट पे आ जाते हैं, which of the following statement is true about India. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इंडिया को लेकर ट्रू है, यानी कि सही है? India is a unitary system, no. Federal हम थोड़ा बहुत मानते हैं इंडिया के सिस्टम को, ठीक है। It is a confederation, confederation यानी कि टुकड़ों से मिलके बना है क्या, जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, ऐसा ऐसा तो नहीं बना है ना कि अलग अलग कंट्री है और फिर वो मिलके बनी है, ऐसा नहीं है, है ना। तो ये दो ऑप्शन तो गलत है। India is union of state, definitely definitely. हालांकि हम कंट्री के टुकड़ों से नहीं मिलके बने हैं, लेकिन हमारे जो स्टेट्स थे ये इंडिविजुअल स्टेट्स हुआ करते थे जिनके ऊपर प्रिंसली स्टेट, प्रिंस, प्रिंसेस रूल करते थे, है ना। तो हमने ऐसा माना कि ये यूनियन ऑफ स्टेट है, ठीक है, इन स्टेट का यूनियन है India, and India is a union of state, <laughs> ठीक है। तो इंडिया क्या है, यूनियन ऑफ स्टेट है। बाकी इसको रूल करने वाले प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट जो है वो रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन still every state has its own identity as well. Clear? तो C is the right answer. Who is at present chairman of planning commission? Planning commission के एट प्रेजेंट चेयरमैन कौन है? तो at present chairman of planning commission 2014 के अनुसार वॉज मोंटेक सिंह आलूवालिया। अभी भी आप गूगल पे ढूंढोगे तो यही नाम आपको आएगा, लेकिन प्लानिंग कमीशन का नाम अब थोड़ा चेंज कर दिया गया है, नीति आयोग भी उसका नाम रख दिया गया है, है ना। तो अपने को ये कुछ करंट अफेयर्स की चीज़ें हैं, तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान में रख लेना है। Which of the following amendment is known as anti defection law? इनमें से कौन सा अमेंडमेंट में एंटी डिफेक्शन किया गया था? एंटी डिफेक्शन मतलब, डिफेक्शन का मतलब कि पॉलिटिकल <coughs> पार्टीज में ऐसा देखा जाने लगा था, जैसे कि मैं किसी एक पॉलिटिकल पार्टी में हूँ, है ना, अब मैं यहाँ पे चुनाव में उतरी और मैं जीत गई, ठीक है, अब मेरे को मिल गया एक टैग कि हाँ ये मैं मिनिस्टर बन गई हूँ या मैं पॉलिटिकल पार्टी में अब इस, इस पार्टी के थ्रू मैं जीत गई हूँ, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि जो दूसरी पार्टी है वो सोच रही है कि मैं उनकी पार्टी में चले जाऊं, है ना। तो वो क्या करते थे, पैसे दे दिया करते थे, है ना, मतलब मुझे खरीद लेंगे वो, वो पैसे दे देंगे कि हम आपको इतने पैसे दे रहे हैं, आप हमारी पार्टी में आ जाओ। तो ऐसे लोग पहले शिफ्ट होते थे, लेकिन ये तो गलत है। इससे क्या होता है कि मान लो हो सकता है कि मुझे लोगों ने इलेक्ट मे, मेरे को देख के नहीं, मेरी पार्टी को देख के किया हो, है ना, लोगों को मेरी पार्टी पसंद हो इसलिए पार्टी के नाम से मेरे को इलेक्ट किया। अब जब मैं दूसरी जगह पे चले गई हूँ तो ये तो पार्टी का नुकसान हो गया ना, है ना, साथ ही साथ में मैं टैग लेके गई हूँ। तो एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया कि अगर इन केस जीतने के बाद कोई भी पॉलिटिकल लीडर दूसरी पार्टी में जाता है तो वो जा सकता है बिल्कुल, लेकिन वो जीता हुआ टैग नहीं लेके जाएगा। जैसे मान लो कि मैं कोई सा एमपी एमएलए बन गई हूँ, है ना, तो अब मैं अगर दूसरी पार्टी चेंज करती हूँ तो अब मैं एमपी एमएलए नहीं रहूँगी, वो टैग में छोड़ूँगी और फिर दूसरी पार्टी में जाऊँगी, फिर मेरे को वापस से इलेक्शन में खड़े होना है तो मैं हो सकती हूँ और फिर मैं इलेक्शन जीत सकती हूँ, वो बात अलग है। लेकिन अगर मैं दूसरी पार्टी शिफ्ट कर रही हूँ तो फिर मैं उसमें अपना टैग नहीं लेके जाऊँगी। क्लियर? तो ये एंटी डिफेक्शन लॉ किस अमेंडमेंट के थ्रू लाया गया था? फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू लाया था। किसके थ्रू? फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू। अच्छा, यहाँ पे आपको एक होमवर्क करना है कि मैंने कुछ, अगर आप पुराने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मेरे साथ में कर रहे हो तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में क्या हुआ था ये मैंने आपको एक क्वेश्चन में समझाया था पुराने प्रीवियस ईयर में, तो वो आपको मेरे को कमेंट में बताना है, ठीक है, कि फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में क्या हुआ था, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट में क्या हुआ था। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। What was the, what were the two basis of backwardness under Mandal commission? Mandal commission के अनुसार बैक, बैकवर्ड होने के क्या दो बेसिस हैं? Number one is socially backward and number two is educationally backward. कौन कौन सा backward? Social and economic, sorry social and economic backward, दो है, ठीक है। ये दो बैकवर्डनेस थी पैसों के तौर पे एंड सोशल, मतलब सामाजिक तौर पे और पैसों के तौर पे जो लोग, जो कम्युनिटीज बैकवर्ड थी यानी कि पिछड़ी थी, तो मंडल कमीशन ने बोला कि इनको रिजर्वेशन देना चाहिए, ठीक है। तो अब ये मंडल कमीशन की मैं कहानी बता देती हूँ कि मोरारजी देसाई के समय पे, है ना, when he was a prime minister, तो रिजर्वेशन की बात हो रही थी एंड ही सेड कि क्या करना चाहिए, ठीक है। तो उन्होंने बीपी मंडल जो ही वॉज अ पर्सन, तो बीपी मंडल के अंडर हेड करते हुए उन्होंने एक कमीशन बिठाया और कहा कि बीपी मंडल जी आप एक काम करो, इस कमीशन के साथ में मिलके पूरे देश की स्थिति देखो और फिर रिपोर्ट तैयार करो और बताओ कि रिजर्वेशन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, और अगर होना चाहिए तो किस बेसिस पे होना चाहिए, है ना। तो, तो फिर उन्होंने जो बेसिस बताए वो बताए कि सोशल और इकोनॉमिक बैकवर्डनेस के ऊपर क्या होना चाहिए, रिजर्वेशन होना चाहिए, ठीक है। Next is who was known as grand old man of India. तो ये तो बचपन से आपको आंसर इसका याद होगा। Grand old man of India जो है वो दादा भाई नौरोजी को कहा जाता था। किसको कहा जाता था? दादा भाई नौरोजी को, ठीक है। तो answer A is the right option. Which of the following is not true about fundamental rights? इनमें से कौन सी चीज फंडामेंटल राइट्स को लेकर सही नहीं है? Number one, these are absolute, बिल्कुल ये सही नहीं है, है ना, और यही हमारा राइट आंसर होगा। क्यों राइट आंसर होगा कि दीज आर एब्सोल्यूट? बट क्योंकि fundamental rights are not absolute, absolute नहीं है फंडामेंटल राइट। ऐसा नहीं कि आपको राइट टू स्पीच दे दी है तो आप जो चाहे वो बकोगे, ऐसा नहीं है। They come under some limitation कि आप किसी के लिए हेट स्पीच यूज नहीं करोगे, आप किसी को डिफेम नहीं करोगे, आप किसी को डिसरिस्पेक्ट नहीं करोगे, आप बेकार में किसी के बारे में भला बुरा नहीं बोलोगे। अगर वो रियली में वैलिड है वो बुरा बोलना, that is the different thing. लेकिन किसी को डिफेम करना ये बोल के कि मेरी तो राइट टू स्पीच है, मैं तो जो चाहूँ वो बोल सकता हूँ, ऐसा नहीं है।
Fundamental rights come under some restrictions, ठीक है, आपको फ्रीडम है, ठीक है, आपको फ्रीडम है कि आप, अ, कुछ भी कर सकते हो, मतलब एज इन आप कहीं भी आ जा सकते हो, आप ठीक है, आप कुछ भी कर सकते हो, आप एसोसिएशन बना सकते हो, लेकिन आपको ये फ्रीडम नहीं है कि, अ, रात को ज़ोर ज़ोर से आप गाने चला रहे हो और आपका पास वाला पड़ोसी बहुत ही ज़्यादा परेशान हो रहा है, उसको कुछ दिक्कत ही हो रही है आपके इतने ज़ोर ज़ोर से, अ, डिस्टर्बेंस से, है ना। तो आप ये नहीं बोल सकते कि मेरे पास में तो फंडामेंटल राइट है, मैं जो चाहे वो कर सकता हूँ, ऐसा नहीं। अनटिल अनलेस आपकी उस हरकत से किसी को परेशानी नहीं हो रही है then you can do it, but अगर उससे किसी और की फंडामेंटल राइट वायलेट होती है तो फिर दैट इज़ अ प्रॉब्लम, है ना। तो these are not absolute, they come under some restriction. तो यहाँ पे आंसर ए क्या हो जाएगा, राइट। अगर यहाँ पर नॉट एब्सोल्यूट लिखा होता तो हम इसको नहीं सिलेक्ट करते, क्योंकि यहाँ पे हमसे नॉट ही पूछा है ना, ठीक है। बाकी these come under third part of constitution is a right thing, third part है कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है। आर्टिकल नंबर 12 से आर्टिकल नंबर 35 तक के फंडामेंटल राइट ही होती है, है ना। थर्ड पार्ट दिया जाता है, 6 गिनती में है, and these are also taken from USA, है ना। हमने अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूशन से अलग-अलग चीज़ें ली हैं, फंडामेंटल राइट्स हमने यूएसए से ली हैं, ठीक है। तो आंसर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। Which of the following is the smallest administrative unit in rural areas? Rural areas में सबसे छोटी एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट कौन सी है? तो विलेज पंचायत जो है वो सबसे छोटी एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट होती है। देख लेते हैं ऑप्शन में है क्या। म्युनिसिपल कम्युनिटी, पंचायत समिति, विलेज पंचायत है, है ना। तो विलेज पंचायत सबसे नीचे आती है, उसके ऊपर ऊपर दूसरी दूसरी यूनिट्स होती है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? C, village panchayat. What is not true about RTI? RTI को लेकर क्या सही नहीं है? आरटीआई मतलब right to information. It empowers people, बिल्कुल ठीक है। कोई भी गवर्नमेंट अधिकारी के बारे में आप जानकारी निकाल सकते हो कि वो पैसा कहाँ लगा रहा है, क्यों लगा रहा है, कैसे कर रहा है, कहाँ जा रहा है, सब वो आपको हक है, हर जनता को हक है, ठीक है। तो लोगों को एम्पावर मिलती है, इसको पावर मिलती है। प्रमोट्स ट्रांसपेरेंसी, हाँ बिल्कुल, जनता जितनी ज़्यादा गवर्नमेंट की फंक्शनिंग पता लगा सकती है दैट इज ट्रांसपेरेंसी। तो आरटीआई एक्ट के थ्रू ट्रांसपेरेंसी मिलती है। इट प्रमोट्स गुड गवर्नेंस, हाँ लोगों को डर होता है, गवर्नमेंट में बैठे लोगों को डर होता है कि कोई भी आरटीआई लगा देगा तो हमको पैसा सही जगह पे यूज़ करना है, है ना। तो गुड गवर्नेंस भी आती है। It is against bureaucracy, no, bureaucracy के अगेंस्ट नहीं है, है ना, ऐसा नहीं है। ब्यूरोक्रेसी क्या, वो अपने I S I P S वगैरह जो होते हैं ब्यूरोक्रेट्स, तो उनके अगेंस्ट ये नहीं है, है ना। तो नॉट ट्रू ही बोला है, तो D is the right answer. Contour lines represent areas recording same amount of rainfall and contour lines. जैसे कि हमारा ये जो पूरा पहाड़ है इसके ऊपर हमको टी कल्टीवेशन करना है, तो हम क्या करते हैं, प्लांटेशन ऐसे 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 टेरेस फार्मिंग करते हैं और कॉन्टूर लाइंस बनाते हैं, या फिर हम ज़मीन पे भी कॉन्टूर लाइंस बनाते हैं कई बार। तो कॉन्टूर लाइंस किस हिसाब से बनाई जाती है? इस हिसाब से बनाई जाती है कि सेम सनलाइट पड़े और सेम रेनफॉल पड़े उत्ते उत्ते एरिया पे, ठीक है, ऐसा नहीं कहीं ज़्यादा कहीं कम पड़ रही है, उस हिसाब से कॉन्टूर लाइंस बनाई जाती है। तो यहाँ पे रेनफॉल तो दिया हुआ है, सनलाइट देख लेते हैं किस ऑप्शन में है। Having same degree of temperature, no.
Above mean sea level, no, same amount of sunlight, yes. तो answer C will be the right answer. Zojila Pass connects which two places out of the following? Zojila Pass किन दो प्लेसेस को कनेक्ट करता है इनमें से? लेह, श्रीनगर, जम्मू कारगिल, नेपाल, सिक्किम, भूटान, अरुणाचल प्रदेश। ये तीनों गलत है, है ना, ये तीन जो है ये गलत है, ये वाला ऑप्शन सही है। लेह से श्रीनगर तक जो कनेक्ट होता है वो कौन कनेक्ट करता है? जोजिला पास, ठीक है। Answer A will be the right option. Make right pairs of following rivers and their places of origin, है ना। हमको रिवर्स दी हुई हैं और उनके प्लेसेस ऑफ ओरिजिन बताए हुए हैं, तो हमको इनको सही तरीके से बताना है कि कौन सा किसका है। तो सतलज, सतलज जो है वो रक्षास्थल तक होता है, मतलब इसका ओरिजिन जो है वो रक्षास्थल है, ठीक है। झेलम, झेलम का होता है वेरीनाग, ठीक है, तो झेलम का वेरीनाग, है ना, इसको टिक कर लेते हैं। ए थ्री बी फोर, ठीक है। कावेरी का होता है, कावेरी का होता है ब्रह्मगिरी, ठीक है, तो सी का वन। और नर्मदा का होता है अमरकंटक, ठीक है, तो डी का टू। कहीं पे ऑप्शन में दिख रहा है A three B four C one D two, A three first में ही दिख रहा है, फर्स्ट में ही दिख रहा है, है ना। ये याद कर लेना, अच्छा क्वेश्चन है ये काफी, ठीक है। ए ऑप्शन राइट होगा, ठीक है। कई बार पूछा जाता है, कई बार ऐसे भी ऑप्शन में आ जाता है कि what is the origin of, uh, Narmada river, तो आपको बताना है कि ब्रह्मगिरी है, ठीक है, सॉरी आपको बताना है कि अमरकंटक है, है ना। तो इसको थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, है ना। और अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया। चूज द राइट आंसर, फिर से राइट आंसर चूज करना है हमको, है ना। कॉटन, अच्छा किसको क्या कहा जाता है? Cotton police of India Mumbai को, silicon valley of India Bangalore को, बिल्कुल सही। Manchester of north India Kanpur को, बिल्कुल सही। डेट्रॉइट ऑफ इंडिया मोदी नगर, बिल्कुल सही। तो ये सारे सही है, ऑल ऑफ द अबव देख लेते हैं, है क्या, all options are right, A option दिख रहा है, है ना, तो ए जो है वो राइट ऑप्शन है। इसको भी दिमाग में रख लेना, क्योंकि ऐसे पूछ लिया which of the following city is known as cotton police of India, या which of the following city is known as Manchester of India, या which of the following unit is known as, uh, Silicon Valley of India, तो आपको ध्यान में रहना चाहिए। As per census of 2011, which one of the following four state has highest density of population? 2011 की जनगणना के अनुसार इनमें से कौन से स्टेट की हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी है, है ना। आ, मतलब चार स्टेट निकले थे हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी में रैंकिंग के अनुसार, जिसमें सबसे, सबसे ज़्यादा हाईएस्ट तो वेस्ट बंगाल की थी। तो वेस्ट बंगाल दिख रहा है क्या? नहीं, वेस्ट बंगाल नहीं है इसमें, लेकिन चार है तो चार में से एक होना चाहिए। तो एक वेस्ट बंगाल था और एक नागालैंड था, नागालैंड था, नागालैंड दिख रहा है, है ना। तो Nagaland is the right answer I feel. Check कर लेते हैं एक बार। हाँ, answer D is the right answer.
Select right statement regarding biodiversity. Biodiversity को लेकर सही स्टेटमेंट हमको चूज करनी है। Number 1, biodiversity is maximum in forest. क्या बायोडाइवर्सिटी फॉरेस्ट में ही मैक्सिमम होती है? हाँ, देखा तो जाता है। It refers to only flora of a particular area. No, biodiversity में फ्लोरा और फॉना यानी प्लांट और एनिमल दोनों आते हैं। It, it is related to various species of flora and fauna of a particular area. हाँ बिल्कुल सही, तो ए सही है, सी सही है। It represents total number of individual of particular species living in an area. नहीं, ऐसे नंबर नहीं, नंबर नहीं ऐसे बताता है, डाइवर्सिटी बताता है ये कितने तरह के हैं, है ना। तो ए और सी सही दिख रहा है, देख लेते हैं, A B, B C, C D, A C, है ना। तो A C, D option, D option is the right answer. The main cause of existence of rain shadow area on leeward side of Western Ghat of India is, अच्छा लीवर्ड साइड क्या होती है? विंडवर्ड साइड जिस तरफ से विंड आती है उधर की तरफ से मूव होना, है ना, और जिधर से विंड आती है उसकी तरफ से मूव ना होना इज लीवर्ड साइड, है ना। तो लीवर्ड साइड, अ, रेन शेडो एरिया का होना वेस्टर्न घाट के लीवर्ड साइड पे, उसका मेन रीजन क्या है? तो उसका मेन रीजन है, अ, टेम्परेचर, है ना। उसका मेन रीजन है इंक्रीजिंग टेम्परेचर। टेम्परेचर बड़े होने के कारण लीवर्ड साइड पे क्या होता है, वेस्टर्न घाट के लीवर्ड साइड पे, अ, ये बना होता है, रेन शेडो बना होता है। क्लियर? तो आप option B is the right answer. Which, which force is responsible for deflecting winds towards the right direction in the northern hemisphere? कौन सा फोर्स रिस्पॉन्सिबल होता है फॉर डिफ्लेक्टिंग विंड्स, यानी कि विंड्स को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की राइट डायरेक्शन में डिफ्लेक्ट करने के लिए कौन सा फोर्स, आ, रिस्पॉन्सिबल होता है, ये हमको बताना है, है ना। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है जितना जहाँ तक मुझे पता है, हाँ फ्यूगल या फ्यूगेशन कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है, तो ऑप्शन बी सही दिख रहा है, चेक कर लेते हैं, हाँ ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स रिस्पॉन्सिबल होता है। Which one is not a fact regarding climate of South India? South India के क्लाइमेट के रिगार्डिंग कौन सा फैक्ट इसमें से सही नहीं है, है ना। तो देख लेते हैं, diurnal range of temperature is less, heterogeneous climate conditions are found, annual range of temperature is less, temperature are high throughout the year है। साउथ में तो हमको temperature throughout the year high दिखता है, देख लेते हैं, है ना, आंसर सी इज राइट। तो आपको इजी सा ऑप्शन दिख ही जाएगा, ऐसे चकराना मत ऊपर से देख के कि क्या बोल रहे हैं ये। <laughs> Human Development Index compares countries based on which of the following level of people. Human Development Index किन चीजों को देखकर कंट्री को रैंक करता है?
As per capita income, education level, health status और जेंडर, ठीक है। फिर उसके बाद में हमको ये चार ऑप्शन दिए, तो चारों को ही देखता है, ठीक है। जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स होता है वो इन चारों चीज़ों को, पर कैपिटा इनकम कितनी है उस देश की, एजुकेशन लेवल क्या है, हेल्थ स्टेटस क्या है, जेंडर रेशो क्या है, ये सारा कुछ देख के ही फिर कंट्री की रैंकिंग दी जाती है। तो all of the above will be the right answer, answer D is the right answer. Gross domestic product is the total value of, gross domestic product total value किसकी होती है? All finished goods and services. Intermediate हम नहीं काउंट करते, ना ही आ, आ, कीमत को रिपीट करते हैं, है ना। तो हम क्या करते हैं, फाइनल गुड्स और सर्विसेज की वैल्यू को काउंट करते हैं, ठीक है, value of all final goods and services, ठीक है। यहाँ पे इंटरमीडिएट बोला है, यहाँ इंटरमीडिएट बोला है, यहाँ पे फाइनल इंटरमीडिएट कुछ बोला ही नहीं है, इसलिए इन तीनों को टिक नहीं करते हुए हम इसके साथ में जा रहे हैं भाई, सी ऑप्शन के साथ। Answer C is the right answer. Which of the following was the objective of NREGA 2005? इतनी बार पूछा है ये क्वेश्चन, इतनी बार पूछा है, मनरेगा बोल देते हैं, नरेगा बोल देते हैं। क्या ऑब्जेक्टिव था भाई? 100 दिन का employment, guaranteed employment is the main objective of NREGA या फिर मनरेगा 2005, है ना। देख लेते हैं हम ऑप्शन में, unorganised provide 100 days of employment in a year by the government, है ना। तो B option is the right option. Formal sources of loan include loans from, formal sources में लोन्स कौन कौन से आते हैं? बैंक और कोऑपरेटिव के। देख लेते हैं, bank, money lender, cooperative, trader, है ना। तो बैंक का और कोऑपरेटिव सोसाइटी का, तो बी और सी, बी और सी किसमें, सॉरी ए और सी, ए और सी ये रहा, है ना। तो बी ऑप्शन हमको यहाँ पे दिख रहा है, ए और बी, बी नहीं आएगा, है ना। ये कौन सा ऑप्शन आएगा? ए और सी यहाँ पे अपना ऑप्शन आएगा, ठीक है। वो नीचे आ जाएगा, वो एरो गलती से वहीं पे रह गया, ठीक है। तो ये वाला ऑप्शन कहाँ पे आ जाएगा? नीचे आ जाएगा। बी ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा? सही ऑप्शन हो जाएगा, ए एंड सी। हम जानते हैं बहुत अच्छे से कि बैंक और कोऑपरेटिव्स जो है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज जो है होती है, वहीं से क्या होता है, हमारा फॉर्मल सोर्सेज ऑफ लोन्स आता है, ठीक है। Next, which one of the following has benefited least because of globalisation in India? इनमें से कौन सा सबसे कम बेनिफिट हुआ है ग्लोबलाइजेशन के कारण, ठीक है। तो देख लेते हैं, industrial sector, service sector, secondary sector, agricultural sector, कौन सा सेक्टर सबसे ज़्यादा, सबसे कम हुआ है, है ना। तो एग्रीकल्चर के एग्रीकल्चर में बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई है ग्लोबलाइजेशन के कारण, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन जब से हुआ है तब से मैन्युफैक्चरिंग वगैरह बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा कम हो गया है, ठीक है। तो सबसे कम बेनिफिट जो है वो किसको मिला है? एग्रीकल्चर सेक्टर को मिला है। तो agriculture sector is the right answer.
खत्म हो गए भाई हमारे, <laughs> है ना। तो इतने क्वेश्चन थे आपके इन द ईयर 2014। आई होप आपको अच्छे समझ में आ गए, अच्छे से क्लियर हो गए, उनके पीछे के बेसिक रीजन भी आपको समझ आ गए हैं, ठीक है। आ, अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में और चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आप ऐसे कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना कर जाओ। Previous year questions are important and NTSE SAT की जो प्लेलिस्ट है that is also very much important. दोनों में से कुछ भी मिस नहीं करना है। मिलते हैं अगले वीडियो में।